प्रभु की जय। परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं इस खास दिन के लिए। एक और दिन हमें मिला है उसकी महिमा और आराधना करने के लिए। और जैसे हम साथ में हैं, चाहे हम जहाँ भी हैं, आज हम एक साथ में मिलकर परमेश्वर की महिमा और प्रशंसा कर सकते हैं, उसके वचन को सुन सकते हैं, इस सभा में भाग ले सक, ले सकते हैं। अगर आपके पास बाइबल है, मैं आग्रह करता हूँ अपने अपने बाइबल है उसको ले लें। आज हम कुछ गहराई रूप से वचन में देखेंगे। आप जैसे जानते हैं लास्ट वीक जो पेंटिकुस्त का दिन था और पेंटिकुस्त के समय हम जानते हैं बुक ऑफ एक्ट्स जो प्रेरितों के काम की किताब है, उसमें से पादरी वचन लाया। और हम और जानते हैं अगर आप शायद जो लास्ट वीक का सभा है उसमें नहीं भाग लिया तो मेरा ये निवेदन आग्रह है आपसे कि अपने समय निकाल कर लास्ट वीक का जो वचन था हमारे मुख्य पादरी के ओर से उस उस पर उसको आप देखें। और जो पेंटिकुस्त से पहले जो हफ्ता पवित्र आत्मा के बारे में सेशंस, टीचिंग सेशंस था, उस उसको आप देखें और आ, उसमें से सीखें क्या शिक्षा था। और मेरा जो आ, जो वचन आ, जो मैं आपके सामने लाना चाहता हूँ वो पेंतिकुस्त के बाद क्या होता है। और हम जानते हैं कि उस दिन पवित्र आत्मा खास रूप से जो 120 चेले थे यीशु मसीह का विश्वासी जो उस कमरे में थे, उस घर पर थे, पवित्र आत्मा एक खास रूप से उनके ऊपर आया। और जो एक्स बुक ऑफ एक्ट्स है चैप्टर टू आप अगर आप पढ़ेंगे उसमें से हमारे आज जो वचन है हम लाएँगे। पवित्र आत्मा एक खास रूप से जो 120 लोग थे उनके ऊपर आए। और अब जानते हैं कि आ, वे अन्य अन्य भाषा में बात करने लगे। और फिर पतरस बाहर आकर और एक कड़ी सी उपदेश या वचन लाया। लोग जो वहाँ सुनते थे, कई हजार लोग थे उस समय। और चैप्टर जो चैप्टर टू है, जो दूसरा अध्याय, उसके अंत अंत में आते आते बाइबल कहता है कि लोग जो थे, जो वचन को सुने, उनका जो जो वचन आया उनके हृदय से टकराया, बात किया और पवित्र आत्मा उनके हृदय में उनको छुआ और बाइबल कहता है कि करीब तीन हज़ार लोग यीशु मसीह को स्वीकार किए और अपने जीवन को उसको हवाले कर दिए और बाइबल कहता है कि वो बपतिस्मा को पाए पानी का बपतिस्मा को लिए। और ये जो तीन हज़ार लोग प्लस हंड्रेड ट्वेंटी और जो विश्वासी थे, वो मिलकर एक साथ में होकर जो पहला कलीसिया स्थापित हुआ। ये सब पवित्र आत्मा के सामर्थ्य के द्वारा हुआ। लेकिन अब हम देखना चाहते हैं, जब ये कलीसिया स्थापित हुआ, उसके बाद क्या होता है? शायद आप ये वचन को कई बार पढ़े होंगे, ये पद को पढ़े होंगे, कई बार आप इसमें से सुने होंगे जो मैसेज है, जो पादरी भी या कोई भी आपसे ये भाग को आपसे शेयर किया। लेकिन आज हम एक खास रूप से इसके और गहराई रूप से देखेंगे। तो बाइबल में आप मैं आ, मेरा आ गया है आ, आ गया है आ, अगु, मेरा जो निवेदन है कि आप अपने बाइबल को ले लें, शायद एक पेंसिल या पेन को ले लें और हम इस पर पद जो अध्याय पद पद हम जाएँगे और देखेंगे कि पवित्र आत्मा क्या हमसे बातचीत करता है। तो जो एक्स प्रेरितों के काम दूसरा भाग अध्याय और हम वर्स वर्स 42 से हम देखेंगे। और वचन कहता है and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and and fellowship, in the breaking of bread and in prayer. Then fear came upon every soul, and many wonders and signs were done through the apostles. Now all who believed were together and had all things in common, and sold their possessions and goods and divided them among all as anyone had need. So continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house, they ate their food with gladness and simplicity of heart, praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily those who were being saved. Hindi में पढ़ता हूँ।
वर्स 42 से, और वे प्रेरितों से शिक्षा पाने और संगति रखने में और रोटी तोड़ने में और प्रार्थना करने में लवलीन रहे। और सब लोगों पर भय छा गया और बहुत से अद्भुत काम और चिन्ह प्रेरितों के द्वारा प्रकट होते थे। और वे सब विश्वास करने वाले इकट्ठे रह, रहते थे और उनके सब वस्तुएँ सजे की थी। और वे अपनी अपनी संपत्ति और सामान बेच बेच कर जैसी जिसकी आवश्यकता होती थी बांट दिया करते थे। और वे प्रतिदिन एक मन होकर मंदिर में इकट्ठे होते थे और घर घर रोटी तोड़ते हुए आनंद और मन की सिधाई से भोजन किया करते थे और परमेश्वर की स्तुति करते थे और सब लोग उनसे प्रसन्न थे और जो उद्धार पाते थे उनको प्रभु प्रतिदिन उनमें मिला देता था। कि प्रार्थना करें। पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते आपके वचन के लिए। ये हमारी प्रार्थना है पवित्र आत्मा हमसे बातचीत करे आज। हर एक हर एक जन जो इस सभा को देखते हैं, ये सच सुनेंगे तब परमेश्वर हमारी प्रार्थना है कि पवित्र आत्मा हर एक मन को छुएगा और हमें उत्साहित करेगा, सिखलाएगा कि आप क्या चाहते हैं हमसे। ये वचन पर तेरा आशीष रहे पिता परमेश्वर, आपकी ओर से आता है। धन्यवाद यीशु मसीह के नाम से, आमीन। तो ये जो वचन एक खास रूप से हम इस पे सीख सकते हैं और जो वचन हमारे लिए आता है, हम कैसे अपने जीवन में अभी लागू कर सकते हैं। तो जैसे आप जानते हैं कि तीन हज़ार लोग ये यीशु मसीह का विश्वासी हुआ और वे उसके पीछे हो लिए। जो प्रेरितों थे, अपोस्टल्स थे, उनके जो शिक्षा में लगन थे, लवलीन थे। बाइबल कहता है कि वर्स फोर्टी टू में उनके शिक्षा में, उनके संगति में, रोटी तोड़ने में, प्रार्थना में सब लवलीन थे। इंग्लिश में वर्स फोर्टी टू में कहता है कि दे कंटिन्यूड स्टेडफास्टली। कोई कोई वर्जन में कहता है दे वर डिवोटेड टू, पूरे मन लगाकर जो अपोस्टल्स थे उनके शिक्षा में और फेलोशिप करने में, रोटी तोड़ने में और प्रार्थना में लगे थे।
यहाँ से हम खास चीज़ सीख सकते हैं, जो कलीसिया का मुख्य कार्य क्या है। और ये हमारा जो मैसेज का टाइटल है, जो हमारे प्रायोरिटीज़ कलीसिया का अभी क्या है, हमारे मुख्य कार्य या कर्तव्य क्या है। अगर आप ध्यान दें इस वचन में, सिर्फ पढ़कर पेज उलट नहीं दे, लेकिन अगर कुछ अगर रिसर्च करेंगे तो आपको पता लगेगा कि उस समय पेंटिकोस के समय कई देशों से लोग आए थे जेरूसलम, ये जो पेंटिकोस का त्योहार था उसको बनाने। और ऐसा होता है जब पवित्र आत्मा आता है इन 120 लोग के ऊपर तो वे अन्य अन्य भाषा में बात करने लगे। और ये लोग जो उस जेरूसलम में उस समय थे, वे ये सब बात आवाज़ सुनकर वे घबरा गए, चकित हो गए कि कैसे ये गलीलियों के लोग उनके भाषा अच्छी रूप से बात कर बात कर सकते हैं। तो ये ये इतना जानने पर आप समझ जाएँगे कि पहला चीज़ कई जाति के लोग उस समय था वहाँ पर और हज़ारों लोग थे। और जब पतरस खड़ा होकर ये मसीह का वचन यीशु मसीह के बारे में उनसे प्रचार किया, वे वे वचन को स्वीकार किए। और जैसे मैंने कहा थ्री थ्री थाउजेंड तीन हज़ार लोग यीशु मसीह को स्वीकार किए, पश्चाताप किए और बपतिस्मा, पानी का बपतिस्मा को लिए। तो आप समझ सकते हैं कि एक चक्के में जब तीन हज़ार लोग कलीसिया में आ जाता है, तीन हज़ार लोग कोई कम, कोई छोटा बात नहीं है। तीन हज़ार लोग जो नए विश्वासी है उनको संभालना कोई सरल बात नहीं, कोई मामूली बात नहीं है। लेकिन जो खास चीज़ हम देख सकते हैं वचन में कि ये जो नए विश्वासी थे वे लवलीन थे, वे सीखना चाहते थे, वे जो संगति रखने में, फेलोशिप करने में और जो उनको आज्ञा मिला था प्रभु भोज भाग लेने के लिए, बपतिस्मा और ये सब चीज़ में वो लवलीन थे, वे पूरे मन से इसमें भाग लेते थे और प्रार्थना करने में।
और आप एक एक और चीज़ भी जान लें कि उस समय जो नया नियम था, उस समय स्थापित नहीं हुआ था या लिखा नहीं गया था। और ख़ास बात है, अगर आप देखेंगे कि वेस्ट फोर्टी टू में पहले लिखा है कि वे लवलीन थे जो प्रेरितों के शिक्षा पाने में। तो आप बोलेंगे कि प्रेरितों की शिक्षा क्यों? क्योंकि उस समय, जैसे मैंने कहा नया नियम लिखा नहीं गया था, लेकिन जो प्रेरितों थे, जो डिसाइपल्स थे, जो 120 लोग जो पहले से विश्वासी थे, जो यीशु मसीह के साथ में थे, तीन साल से वो उनके साथ साथ में उठते बैठते थे, आ, वे अनुभव किए यीशु मसीह को, उनके मुँह से शिक्षा पाए। आ, देखे यीशु मसीह कितने भारी भारी आश्चर्यक्रम किए थे और वे जानते थे कि यीशु मसीह का जो टीचिंग्स था, शिक्षा था, वो क्या चाहता है लोग से। और वही बात पवित्र आत्मा के अभिषेक के द्वारा, उसके बुद्धि और ज्ञान के द्वारा वे जो प्रेरितों थे, इस नए विश्वासियों को, जो थ्री थाउज़ेंड विश्वासियों थे, उनको शिक्षा देते थे उस समय। और ये जो नए विश्वासी थे, पूरे मन से, लगन से लवलीन होकर इसमें भाग लेते थे। और वेस्ट फोर्टी थ्री में कहता है कि सब लोग जो वहाँ थे वहाँ थे, उनके हृदय में भय छा गया, वे भय छा गया उन पर, और वे देखे बहुत से अद्भुत कार्य होता है, आश्चर्यक्रम होता है परमेश्वर के द्वारा। और वेस्ट फोर्टी फोर में कहता है, और वे सब विश्वासी, विश्वास करने वाले इकट्ठे रहते थे और उनकी सब वस्तुएँ सजे की थी। कॉमन, इंग्लिश में कहते now all who believe were together and had all things in common. इसमें वे साथ में मिलकर और अपने चीज़ को, अपने जो वस्तुएँ थे, मिल बांट कर एक दूसरे को मदद करते थे। वर्स फोर्टी फाइव में, और वे जो आ, अपनी अपनी संपत्ति और सामान बेच बेच कर जिसको कमी थी, जिसको आवश्यकता थी, उनको बांटते थे। तो ये लोग जिसके पास थे, और कई लोग थे, आप अगर अच्छे से ध्यान देंगे तो आप जानेंगे कि कई लोग दूसरे दूसरे देश से सफ़र कर कर जेरूसलम में थे। और ऐसा होता है कि शायद उनके पास सामान वो इतना नहीं थे, वे सफ़र करके आए। तो जो लोग वहाँ पर रहते थे उनके पास शायद एक्स्ट्रा था चीज़ लो, और वे बेच बेच कर उनको मदद करते थे, एक साथ में मिलकर और एक दूसरे को के सहारा होते थे और मदद करते थे, देखभाल करते थे। और वैसे फोर्टी सिक्स में, और वे प्रतिदिन एक मन होकर मंदिर में इकट्ठे होते थे और घर घर रोटी तोड़ते हुए आनंद और मन की सिधाई से भोजन किया करते थे। वे हर दिन, प्रतिदिन बाइबल कहता है, मंदिर में मिलते थे, रोटी को तोड़ते थे, घर घर जाकर साथ में मेल मिलाप करते थे, प्रशंसा करते थे। और बाइबल कहता है कि सिंप्लिसिटी ऑफ हार्ट, इंग्लिश में आनंद के साथ और सिंप्लिसिटी ऑफ हार्ट, आनंद के साथ और सिधाई, मन की सिधाई से भोजन करते थे। उस समय कुछ खींचातानी नहीं था, कुछ जलन भाव नहीं था, खाली साफ मन से वे एक दूसरे के साथ मेल मिलाप करते थे। और ख्याल करना कि हर एक जाति के लोग थे, हर एक भाषा के लोग थे, सिर्फ यहूदी लोग नहीं थे या गलीली लोग नहीं थे, हर एक जाति के लोग थे। और जब वे तीन हजार से ज़्यादा लोग एक साथ में इकट्ठे होकर, एक मन होकर परमेश्वर के महिमा और जय जयकार कर सकते थे, तो आज अभी हम क्यों नहीं सक, कर सकते ऐसा। 47 में praising God and having favour with all people, परमेश्वर की स्तुति करते थे और सब लोग उनसे प्रसन्न थे, और जो उद्धार पाते थे उनको प्रभु प्रतिदिन यू प्रतिदिन उनमें मिला देता था। शायद आप बोले, बोलेंगे या कहेंगे या पूछेंगे कि ये, ये जो हुआ था उस ज़माने में हुआ था, अभी समय आ, बदल गया है, डिफरेंट है अभी सब चीज़। लेकिन हम आपसे कहना चाहते हैं कि हम शायद बदल गए, ज़माना बदल गए, लेकिन परमेश्वर का वचन नहीं बदला है। जो चार चीज़ हम इसमें से सीख सकते हैं कि उस समय वो कलीसिया के जो नए लोग जो विश्वासी थे, किसमें लोलीन थे, वे मन लगा कर पूरे लवलीनता से परमेश्वर के वचन है उस पर, वो उस पर ध्यान दे, शिक्षा पाए। उनके वो जोश था, जानबूझकर वे समय निकालते थे परमेश्वर के वचन को सीखने के लिए। ये जो प्रेरितों से अभी अभी समय शायद हम देखते हैं कलिसिया में शायद मैं नहीं जानता वो क्या, लेकिन हमारे कलिसिया में हम इम्पोर्टेंस देते हैं बाइबल की शिक्षा में। परमेश्वर के जो वचन है उसके शिक्षा देने और लेने में। इसी कारण हम बाइबल स्टडीज़ रखते हैं, टीचिंग सेशंस रखते हैं कि परमेश्वर के वचन हर एक लोग जो लौलीन है, जो चाहता है परमेश्वर में बढ़ने के लिए, उसके करीब आने के लिए, उसके बारे में और जानने के लिए, उनके लिए हम समय निकालते हैं। ये ये जो सेशंस रखते हैं कि लोग इसमें भाग ले सकते हैं। लेकिन अफसोस रहता है कि सिर्फ मुट्ठी भर लोग इसमें भाग लेते हैं, बाकी लोग शायद बिजी हो जाते हैं और और चीज़ में ध्यान उनका रहता है। लेकिन जो कम लोग आते हैं वे आनंद को पाते हैं, उनको उनका ज्ञान बढ़ता है परमेश्वर में। हर एक कलीसिया में जो शिक्षा है, टीचिंग है बाइबल का, परमेश्वर का वचन, वो ज़रूरी है। अगर आपका वारंटी नहीं होता है तो कलीसिया में अगर टीचिंग नहीं होता है तो गड़बड़ है। लेकिन अगर कलीसिया में टीचिंग होता है लेकिन आपका बढ़ंती नहीं होता है तो इसमें हमें अपने आप में देखना है, हमें अंदर देखना है कि हमारे में क्या गड़बड़ी है। कलीसिया का प्रॉब्लम नहीं है, पादरी का प्रॉब्लम नहीं है, सब चीज़ तैयार किया जाता है कि आप लोग, कि लोग आए और इसमें भाग ले और अपने जो परमेश्वर के करीब आए। दूसरा चीज़ हम देखते हैं, खास चीज़, और वे वो है फेलोशिप। उनके संग संग रहना, साथ में रहकर परमेश्वर के महिमा और प्रशंसा करने करते थे वे। इसमें अलग अलग ग्रुप्स नहीं रहते थे, इसमें हमा तुमा नहीं रहते थे, लेकिन साथ साथ में होकर परमेश्वर की महिमा करते थे। मैं मैं मुझे ख्याल है जब मैं छोटा से इस कलीसिया में बड़ा हूँ और मैं जानता हूँ कि हर एक समय जब मौका मिलता है, जब छुट्टी रहता है, वीकेंड्स में रहता है, तो हम यहीं कलीसिया में समय अपने बिताते थे। और बाकी जो नौजवान थे, यूथ थे, साथ में मिलकर हम समय बिताते, हमें और कुछ करना नहीं था। हम हम आ, आ, सिर्फ अपने स्कूल, घर और चर्च जानते थे। और उस समय हमारे पास मोबाइल फ़ोन, इंटरनेट सब नहीं थे, लेकिन जैसा समय मिलता था, जैसे मौका था, सब हम कलीसिया में रहते थे। और आ, सिर्फ प्रार्थना में नहीं, लेकिन हम खेल कूद में भी समय बिताते थे। बाजा म्यूज़िक में ऐसी तरह हम सीखे, क्योंकि हम इतना लवलीन से इतना जोश था हमारे अंदर में, और बाकी जो नौजवान थे कि हम जैसे फ्री टाइम मिलता था हम कलीसिया में रहते थे, म्यूज़िक बजाते थे, सोका खेलते थे, फन करते थे, और जब कैंपिंग रहता था प्रार्थना में लगे रहते थे। अब जब मैं इसके बारे में सोचता हूँ, फेलोशिप और संगति रखने में वे लवलीन थे, तो इसके बारे में जब हम सोचते हैं, अब जब हम बड़ा होते थे तो सिमला चीज़ है कि हम साथ में रहते थे, हर एक चीज़ में हम उठते बैठते थे, खाते पीते थे साथ पर, साथ में, और परमेश्वर की महिमा करते थे। और तीसरा चीज़ हम देखते हैं रोटी तोड़ने में, वर्स 42 में कहता है in in the breaking of bread. हम जानते हैं रोटी तोड़ने में जब यीशु मसीह जो प्रभु भोज था, आखिरी जो भोज था अपने चेले के साथ, उसने रोटी को तोड़ा और कहा ये मेरा शरीर है जो तोड़ा जाएगा आपके लिए। ये उस समय एक एक खास और सेक्रेड कार्य था जो चेले करते थे, क्योंकि यीशु मसीह का ख्वाहिश था, रिक्वेस्ट था कि जब जब हम मिले साथ में हम याद करें यीशु मसीह क्रूस पे क्या किया हमारे लिए। और ये जो नियम था चेले जो प्रेरितों थे वो कायम रखे, और ये जो नए विश्वासी थे उनको भी सिखला दिया कि जब जब मिले इस इस नियम में भाग ले, भय से आदर के साथ साथ में मिलकर रोटी को तोड़े। और आखिरी चीज़ जो फोर्थ थिंग है वर्स फोर्टी टू में, और लवलीन थे प्रार्थना प्रार्थना में एंड इन प्रेयर्स मेरे विश्वास है कि जब ऐसा नहीं था कि जब उनको ज़रूरी पड़ता है या कोई बीमार पड़ता था उनको प्रार्थना करना, लेकिन जब जब शायद आवाज़ आता है कि आज प्रार्थना करना है या मिली जाए प्रेयर प्रार्थना करने के लिए, मेरा विश्वास है कि वे वहाँ पर थे साथ में एक मन होकर प्रार्थना करने में। Because अगर अगर आप verse forty six verse forty seven पढ़ेंगे तो वे वहाँ कहता है कि वे रोज चाहे मंदिर में चाहे घर घर वे मिलते थे, प्रशंसा करते थे, साथ में उठते बैठते थे, भोजन करते थे आनंद के साथ और सीधी मन से, साफ दिल से। क्या ऐसा आज हम कर सकते हैं? क्या ऐसा बदल गया है कि हम जो पहला कलीसिया थे, जो पहला कलीसिया था, जो चीज़ वे कर पाते थे, क्यों आज मुश्किल पड़ता है हमें करने के लिए? वेस्ट फोर्टी थ्री में कहता है जब लोग देखे सब क्या होता है, वे उनके ऊपर भय छाया गया, फियर केम अपॉन देम। और वे देखे जब ये सब होता है उसके साथ साथ आश्चर्यक्रम होता है, चिन्ह होता है परमेश्वर के द्वारा, लोग चंगाई पाते, बड़े बड़े चीज होता है, कार्य होता है परमेश्वर के द्वारा, पवित्र आत्मा के द्वारा। ये हमें सिखलाता है कि जब हम एक मन में काम करते, एक मन में होते, जब हम समय बिताते हैं वचन सुनने में, उस पर अध्ययन करने के, अध्ययन करने में, प्रार्थना करने में, एक मन होकर जब हम परमेश्वर की आज्ञा है जो है उसको निभाते हैं, तो परमेश्वर अपने आश्चर्यक्रम करता है हमारे जीवन में, आसपास में। और सिर्फ हम नहीं लेकिन कई लोग देखकर पहचान पाएंगे परमेश्वर के जो सामर्थ्य है। वर्स फोर्टी फोर, वर्स फोर्टी फोर में कहता है कि now all those who believe were together and had all things in common and sold their possessions and goods and divided them among all as many as anyone had need. अपने अपने संपत्ति और सामान बेच बेच कर, जैसे मैंने कहा जिसको ज़रूरी था वे अपने में से निकाल कर उनको दिया। अगर जैसे मेरे पास दो घड़ी है और कि शायद जोशुआ के पास एक घड़ी भी नहीं है और उसको ज़रूरी है, टाइम पे नहीं आता है, मिस सब टाइम देरी में आता है, तो मेरे पास दो घड़ी है, मैं निकाल कर एक घड़ी उसको दे देता हूँ और कहता है कि ये आ, तुम्हारे लिए। ऐसा ऐसा लोग थे उस समय। जैसे मैंने कहा कि कई लोग दूर दूर देश से आए थे, उनके पास शायद कम ही चीज़, कम चीज़ थे या कुछ भी नहीं थे। जो लोग वहाँ विश्वासी थे अपने प्रेम को प्रकट किए, अपने जो संपत्ति थे जब उनको देने पाए वे बेच कर पैसा लेकर और उनको बांटे कि उनको सहायता मिले, सहारा मिले वहाँ रहने के लिए, भोजन के लिए। ये दिखलाता है जो पवित्र आत्मा जब उनके हृदय को बदलता है, उनका जो प्रेम प्रकट होता है। और मैं, मेरा विश्वास है जब जब ये विश्वासियों, जो प्रेरितों का जो वचन है, शिक्षा सुनते थे, तो शायद वे सुने कि यीशु मसीह एक दिन कहा कि जब मैं भूखा था तूने मुझे भोजन दिया, रोटी दिया। जब मैं प्यासा था तूने मुझे पानी दिया। जब मैं बीमार था तूने आया मुझे देखने और सहारा देने के लिए। तो मेरा विश्वास है ये वचन लेकर वे सचमुच में सिर्फ सुनकर, ठीक वचन है, अच्छा वचन है, लेकिन वे वचन लेकर अपने हृदय में और वही चीज़ किया जो चीज़ यीशु मसीह चाहता है हमसे करने, कराने के लिए, हम करने के लिए। वर्स 47 में प्रशंसा करते हुए परमेश्वर का स्तुति करते हुए सब लोग और सब लोग उनसे प्रसन्न थे। जब हम परमेश्वर की आज्ञा को पालन करते हैं, जो चीज़ वो चाहता है हम पूरे मन से, पूरे हृदय से, लवलीनता से करते हैं। जब परमेश्वर का आश्चर्यक्रम होता है हमारे जीवन के द्वारा, उसका नाम का बड़ाई होता है, महिमा होता है, तब सिर्फ परमेश्वर हमसे प्रसन्न नहीं रहता है। गांव के लोग देखते हैं और लोग देखते हैं, अन्य अन्य लोग जो शायद विश्वासी नहीं है, वे देखकर और प्रसन्न होता है। और यही चीज़ हुआ है उस समय। और इसके द्वारा क्या करना, ये लोग जाकर बड़ा बड़ा क्रूसेड नहीं किया, लेकिन उनके जो रोज बरोज जीवन देखकर लोग यीशु मसीह के पीछे हो लिया। और वेस्ट के लास्ट में कहता है प्रभु कलीसिया में उन, उनको प्रभु प्रतिदिन उनमें मिला देता था जो नए और उधार पाए, और लोग जो नए नए लोग उधार पाए उन पे जुड़ा देता था, मिलते थे उसमें, और लंबा जुड़ा बढ़ते गए, बढ़ते गया। हमारे लिए ये वचन एक खास वचन है जिसमें हम शायद गहराई रूप से सोच सकते हैं। मैं खुश हूँ कि हमारे कलीसिया Kinoya Assembly इस जो चार चीज़ है उस पर ध्यान देता है, उस उस पर चलता है, उस, उसको मानता है। हमारे कलीसिया में शिक्षा होता है, बाइबल का अध्ययन होता है, फेलोशिप होता है, कि तरह तरह का प्रोग्राम्स होता है, एक्टिविटीज़ होता है कि जिसमें ये में जितने लोग हैं उनको शामिल किया जाता है। यहाँ पर जो परमेश्वर के नियम है, जो प्रभु भोज है और बैप्टिज्म, पवित्र आत्मा का बैप्टिज्म और पानी का बपतिस्मा, ये सब में हम इम्पोर्टेंस देते हैं और प्रार्थना प्रार्थना में। लेकिन अफसोस रहता है कि कम लोग इसमें भाग लेते हैं। शायद संडे को रहते हैं कई लोग सभा में भाग लेते हैं, लेकिन सिर्फ वो एक सभा है जिसमें लोग आकर वचन को सुन के चल देते हैं। लेकिन जो पहला कलीसिया था वो कुछ अलग से था और यही कारण आश्चर्यक्रम हुआ। कलीसिया बढ़ते गया बढ़ते गया, क्योंकि लोग जो थे वो लवलीन थे ये कार्य में। हमारे कलीसिया का जो मुख्य कर्तव्य यही है। किसी ने कहा कि शायद जो वचन है, परमेश्वर का वचन, वो पुराना हो गया या बदल गया या हमारे लिए अभी ठीक नहीं है। लेकिन उसने कहा कि जो धर्मशास्त्र है, बाइबल, उसमें कुछ गड़बड़ी नहीं, गड़बड़ी है हमारे में जो हम इसको पूरे रीति से उस पर चलने चलते नहीं है। और अगर ये पूरे जो पद है उस पर हम ध्यान देंगे, शायद हमारे माइंड में होगा वो जो कलीसिया है वो आ, करते हैं, टीचिंग करते हैं, ठीक है, फेलोशिप करते हैं, मीटिंग्स रखते हैं, प्रोग्राम्स रखते हैं, डिफरेंट डिफरेंट एज ग्रुप का आ, हर एक चीज़ में वो ऑर्गेनाइज करते हैं, प्रार्थना सभा रखते हैं, कम्युनियन लेते हैं, वो ठीक है, तो हमारे कलीसिया ठीक है। लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूँ, अगर शायद आप भुला गए या शायद नहीं सोचा होगे, सोचे होंगे, परमेश्वर के आँख में उसका कलीसिया हम है, हम और आप है। और एक दिन वो लेखा लेगा, अकाउंट करेगा हमसे, जो कलीसिया है, हम मंदिर है उसका।
हम क्या किए? जब से हम यीशु मसीह पर विश्वास किए, उसको स्वीकार किए, क्या हम लोलीनता से उसके शिक्षा में भाग लिए? क्या हम लोलीनता से और जो विश्वासी है, कलीसिया का जो मेम्बरान है, जो परमेश्वर के पीछे चलते हैं, उनके साथ में एक मन होकर सफ़ेद दिल से हम संगति किए कि घींचातानी था, पोजीशन पे था, आ, क्यों वो ऐसा है, क्यों वो अच्छा है हमसे, क्यों नहीं, मैं ऐसा हूँ। और पूरे मन से, लगन से, लवलीनता से हम जो प्रभु भोज है उसमें भाग लिया, भय से, आदर के साथ, क्योंकि हम ये ऐलान करते कि परमेश्वर का जो क्रूस और जो लहू बहाने से हम उद्धार पाए, अपने काम से नहीं, अपने अपने कार्य से नहीं, लेकिन परमेश्वर के अनुग्रह और प्रेम के द्वारा हम उद्धार पाए। क्या हमारे जब जब द्वार खुलता है प्रार्थना सभा में या अपने अपने पर्सनल टाइम पे घर पर, क्या हम प्रार्थना में समय बिताते हैं कि हमारे प्रार्थना सिर्फ कुछ मांगने के लिए होता है, हमें ये चाहिए, ये कर देना, हम बीमार है। क्या हमें लोग देखकर परमेश्वर का भय बढ़ जाता है उनके जीवन में? क्या हमें देखकर हमारे जीवन, हमारे रहन सहन, जैसे हमारे चरित्र है, उस वो देखकर परमेश्वर का महिमा और प्रशंसा होता है? अभी के समय हम जो वस्तुएँ हैं, संपत्ति है, हम मुट्ठी में बांध लेते हैं, कस के पकड़ लेते हैं और छोड़ना नहीं चाहते, बांटना नहीं चाहते। अभी अगर जो जो सिचुएशन है कोविड कोविड नाइन्टीन का भी, अगर एक चीज़ आपको नहीं सिखलाया तो शायद मैं नहीं जानता हूँ आपको कभी नहीं सिखला पाएगा या आप कभी नहीं सीख पाएंगे कि जिस पर तेरा भरोसा है वो अभी है, दूसरे रोज़ वो गायब हो जाएगा। कई लोग अपने नौकरी पर भरोसा रखते थे, गवर्नमेंट पर भरोसा रखते थे, हर एक चीज़ पर भरोसा रखते थे, और ये बीमारी के द्वारा सब चीज़ भस्म हो गया एक पल में, एक क्षण में। और कई लोग भटकते, नहीं जानते क्या करना है। हमें सीख लेना चाहिए कि जो चीज़ हमारे यहाँ संपत्ति है, जो चीज़ यहाँ है, वो आज है, कल नहीं है, लेकिन परमेश्वर का जो वचन है वो स्थिर है। और वो कहता है कि जो अपने आँखें चीज़ों से हटाकर उसकी ओर करे।
एक दूसरे के बारे में ध्यान दे, एक दूसरे पर दया करे, मदद करे, उनको सहायता करे, मिल बांट करे संगति में, प्रेम में, कि उसका परमेश्वर का महिमा हो। बिना कुछ दिल में रख कर, सिंप्लिसिटी ऑफ हार्ट, आनंद के साथ मेल मिलाप करे कि इसमें परमेश्वर का प्रशंसा जय जयकार हुए। और ये देखकर लोग हमारे जीवन में वे पहचान पाएंगे कि यीशु मसीह एक सच्चा परमेश्वर है जिसको हम सेवा करते हैं। एक दिन हम परमेश्वर के सामने खड़ा खड़ा होएंगे। और अगर आप लूक चैप्टर 14 में मेरे ख्याल से अगर उस पर आप पढ़ेंगे तो यीशु मसीह ने कहा कि हम इस धरती में पृथ्वी का एक नमक है, सॉल्ट ऑफ this world. और जब ये नमक अपना स्वाद को खो देता है तो वो कोई काम के नहीं रह जाता है। धरती में भी भाना कोई का कोई फ़ायदा नहीं है। और अगर अच्छे से आप पढ़े गए तो खाद के लिए भी वो बेकार है, जो नमक अगर अपना स्वाद को खो देता है। एक कड़ी बात है, हमें अपने हृदय में अपने आप को जांचना है कि क्या हम उस नमक है जिसमें जो स्वाद है। परमेश्वर के लिए हम ये जो करते हैं, सेवा उसको करते हैं, क्या लोग देखकर प्रसन्न होते हैं? क्या लोग हमें देखकर अपने आँख उठाकर परमेश्वर की ओर देखते हैं? क्या हमारे जीवन से परमेश्वर का नाम का बड़ाई होता है? क्या हमारे जीवन से लोग कलीसिया में जुड़ता है या मिलता है, ऐड होता है? हमारे लिए ये वचन हमें सोचने के लिए, आप जिसे इस वचन पर ध्यान देते हैं, मैं आग्रह करता हूँ आप जाकर इस वचन को फिर एक एक वर्ड टाइम लेकर फिर पढ़ें और कहे परमेश्वर मुझे मदद कर कि मैं अपना प्रायोरिटीज ठीक कर दे, रेवलेशन में अगर आप पढ़ेंगे जो लेटर्स था चर्चेस के जो पत्र लिखा गया कलीसिया की ओर, उसमें कहता है कि हम सब चीज़ें ठीक है, लेकिन हम बहुत बिजी हो गए सब चीज़ में। अपना जो पहला प्यार है वो उसको हम भुला गए, ये छोड़ दिए। हम और सब चीज़ में बिजी हो गए, हम भुला गए कि लोग अंधकार में तड़पते हैं, अंधकार में खोए हुए नरक की ओर जाते हैं। हमारे कर्तव्य होता है, मेन जो प्रायोरिटी होता है हमारे, कि वो हमें उनको अंधकार से निकालना है, परमेश्वर का, यीशु मसीह का जो ज्योति है चमकाना है इस अंधकार दुनिया में। पवित्र आत्मा के द्वारा हमें ये सामर्थ्य मिलता है। हमारे ये प्रार्थना होना चाहिए पवित्र आत्मा से। क्यों नहीं हम प्रार्थना करें? पिता परमेश्वर धन्यवाद देते हैं ये वचन के लिए। गहराई रूप से हम इस पर ध्यान दिए। हमारे यही प्रार्थना है पिता परमेश्वर कि पवित्र आत्मा के द्वारा हर एक मन को छुए आज। हमें माफ़ कर दे कि हम हम चूक गए अपने कर्तव्य से, हम चूक गए जो सच्चा मसीह जीवन व्यतीत करने में। हमें माफ़ कर पिता परमेश्वर, अपने पवित्र आत्मा के द्वारा हमें उत्तेजित कर, उत्साह कर, उठा कर कि हम आज से लेकर अपने जीवन को बदल दे, अपने आ, सोच को बदल दे, अपने आ, जो रहन सहन है वो बदल दे कि हर एक चीज़ में तेरा महिमा है। अपने आप को टुकड़ा कर तेरे ओर हम बढ़े। जो आप चाहते हैं हमारे जीवन से वो हम करें। परमेश्वर में मदद कर कि हम अपने आप को चढ़ा दें क्रूस पर तेरे साथ में परमेश्वर, तेरे पीछे हो ले, तेरे महिमा और जय जयकार करे और लोग को आपके वचन को बांटे कि वे भी आपको पहचान सके और उद्धार पा सके। धन्यवाद जो लोग इस वचन को सुने, सभा में भाग लिए। तेरा आशीष सब पर है यीशु मसीह के नाम से, आमीन।